Hello everyone, Jai Hind. My name is Rahul Parmar and I welcome you all to India's most sensible and disciplined platform for the defense aspirant, that is Defence Wallah. दोस्तों, अब चार महीने बाद वो दिन आएगा जिस दिन के लिए हमने प्रिपरेशन की थी, जिस दिन के लिए हमने सपने बुने थे, जिस दिन के लिए हमने ख्वाब सजाए थे, मतलब हमारा एनडीए का एग्जाम, हमारा रिटन का एग्जाम। तो बेटा, इन अंतिम चार महीने में आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए, आपके सिलेक्शन को अश्योर करने के लिए एक स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं, जिसमें सारे टीचर ने बताया है कि आपको किस तरह से इन अंतिम और कम दिनों को यूटिलाइज करना है। आपको मेरे पीछे ये बिल्डिंग दिखाई दे रही है, आप सभी लोग बखूबी जानते हो ये खड़कवासला है जो कि पुणे के अंदर है, सूडान ब्लॉक की तस्वीर है ये। तो यहीं पर हमें जाना है, यहीं के लिए हमारी सारी तैयारी थी। तो आज हम जानते बेटा हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है और किस तरह से हमारी इन बचे हुए दिनों में प्रिपरेशन को करना है, ठीक है। ओके, तो पहले मैं आपको थोड़ा सा पैटर्न बता देता हूं जो हम 21 अप्रैल के दिन यानी जिस दिन हमारी एग्जाम होगी उस दिन फेस करने वाले। तो रिटन एग्जाम जो होती है बेसिकली उसके दो पेपर होते बेटा, एक आपका मैथमेटिक्स का पेपर और दूसरा जो आपका पेपर होता है वो होता है जीएटी और इंग्लिश का। अब मैथमेटिक्स अपने आप में एक सेपरेट पेपर होता है 300 नंबर का, फिर जो दूसरा पेपर आपका होगा वो होगा आपका इंग्लिश का और जीएटी का। स्टार्टिंग के 50 क्वेश्चन इंग्लिश के होंगे और बाद में आपको जीएटी देखने को मिलेगा। तो ये रिटर्न का पेपर रहेगा। इसके बाद किस तरह से इसका मार्क्स रहते हैं अलॉटेड, टोटल 900 मार्क्स का होता है, है ना। उन 900 मार्क्स में से आपके मैथ्स जो होगा वो 120 क्वेश्चन होंगे, जो कि 2.5 मार्क्स का एक क्वेश्चन यानी 300 नंबर का पेपर होगा। वहीं जनरल एबिलिटी यानी जीएटी की बात करें तो 150 क्वेश्चन होंगे, जिसमें एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का मतलब 600 नंबर का हमारा पेपर होगा। जिसमें मैं आपको जीएटी में और भी इसे तोड़ दूं तो इंग्लिश सेपरेट आपका 200 नंबर का होगा और वहीं जीएटी यानी आपका जनरल साइंस और जनरल स्टडी ये वाला पार्ट आपका 400 नंबर का होगा, ठीक है। माइनस मार्किंग यानी नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो 1/3 आपका होगा। मैथ्स के पेपर में 1/3 हमारा कितना होता उसकी नेगेटिव मार्किंग, और जीएटी में कितना होगा हमारा 1/3 उसकी। तो टोटल मिला के इस तरह से आपकी नेगेटिव मार्किंग अलॉटेड होगी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं हमें हर पेपर को या फिर हर सब्जेक्ट को किस तरह से टाइम देना है। तो पहले मैथमेटिक्स की बात करते हैं, किस तरह से मैथमेटिक्स में आज तक क्वेश्चन पूछे गए हैं। Set theory, relation and function, यहां से 15 से 20 क्वेश्चन तक पूछे गए हैं, है ना, और पूछे जाते हैं। ट्राइग्नोमेट्री या फिर ट्रिग्नोमेट्री में आपके 10 से 15 क्वेश्चन, सीक्वेंस एंड सीरीज 8 से 10 क्वेश्चन, डिफरेंशियल कैलकुलस, इसमें 10 क्वेश्चन आपके, इंटीग्रल एंड मैट्रिक्स डिटरमाइन दोनों में 10-10, वेक्टर अलजेब्रा एंड 3D 10 से 15, प्रोबेबिलिटी स्टैटिक्स 20 question and complex number and quadratic equation में 10 से 12 क्वेश्चन। ये आपका मैथमेटिक्स का आंकड़ा रहेगा और इस तरह से मैथमेटिक्स में आज तक क्वेश्चन पूछे गए। अब हमें करना क्या है, प्रिपरेशन कैसे करना। पहली चीज तो ये जान ले कि मैथमेटिक्स को पार करना या फिर मैथमेटिक्स के सेक्शनल कट ऑफ को पास करना या फिर निकालना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मैथमेटिक्स के अंदर हमारी कमांड बहुत बहुत अच्छी होना चाहिए। अब सवाल आता है हमारा कि हर सर हम कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं या फिर हम आर्ट्स बैकग्राउंड से, क्या हम मैथमेटिक्स को कर सकते? तो बेटा बिल्कुल कर सकते। एक स्टूडेंट थे अपने जिनका नाम था केशव मित्तल। जो केशव थे वो कॉमर्स बैकग्राउंड से थे और समझो उन्होंने एनडीए का रिटर्न, एसएसबी और मेरिट लिस्ट में आए थे, उनकी एक रैंक लगी थी, ठीक है। तो इस तरह से भी होता है। तो आपको क्या करना, मैथमेटिक्स के ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस करना, आपको फॉर्मूले देखना है, फॉर्मूले को कैसे अप्लाई करना, वो वाला पार्ट। क्लास नोट्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको ध्यान देना है क्लास नोट्स के ऊपर, ठीक है। उसके बाद जो भी डीपीपी आपको प्रोवाइड की जाती है, क्योंकि वो डीपीपी ही आपको चेक करेगी बेटा कि हमारी प्रिपरेशन कैसी चल रही है, किस तरह की हमारी प्रिपरेशन है, कितना हम कर पा रहे हैं, हम सही जा रहे हैं, हमारा डायरेक्शन कैसा है। डीपीपी और जो टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, ये आपका मैथमेटिक्स के लिए रहेगा। एंड आई रिपीट बेटा, मैथमेटिक्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि ये नहीं होता अगर हम मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है तो। देखो, अगर आप मैथमेटिक्स के बैकग्राउंड के हो फिर तो कोई बात ही नहीं, बट अगर आप मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के नहीं हो तो भी कोई इशू नहीं है, क्योंकि बच्चों ने पहले भी करके दिखाया है। आप इतना छोड़ दो, जीत होगी या हार होगी इस पर मत जाओ, आप अपने कर्म करते जाओ, अपना काम करते जाओ और बहुत बहुत अच्छी से अपना काम करो। आप एक अच्छे इंसान की तरह और अच्छी शिद्दत और मेहनत से अगर अपना अटेम्प्ट देंगे, अपनी प्रिपरेशन करेंगे, तो आपके सिलेक्शन को कोई रोक ही नहीं सकता बेटा। So this is for the mathematics. Moving ahead for the English. अब इंग्लिश का जो पार्ट है बेसिकली उसको तीन पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। एक रीडिंग, ग्रामर, वोकेबलरी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होता। अब रीडिंग्स आपको कहां से करना, आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो, ये तो हमारी आदत में ही होना चाहिए हर एस्पिरेंट्स की, right from the day one, जब से हम हमारी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तब से लेकर तो जब तक हम सिलेक्ट हो जाते, और सिलेक्शन के बाद भी न्यूज़पेपर पढ़ना हमारी फितरत होना चाहिए, हमारी आदत होना चाहिए। न्यूज़पेपर ना पढ़ो तो आपको ऐसा फील होना चाहिए कि यार कुछ छूट गया दिन का। तो एक न्यूज़पेपर, दूसरा दानिश सर ने मुझे कहा कि आप मैगजीन्स पढ़िए, न्यूज़ के साथ साथ मैगजीन्स, नॉवेल्स, जो आपको पसंद आए। रीडिंग्स आप जितनी ज्यादा करोगे लैंग्वेज को आप उतना ही अच्छे से समझ सकते हो। तो रीडिंग्स, रीडिंग्स के बाद grammar, grammar, vocabulary, idioms and phrases, जो कि आपको दानिश सर क्लास के अंदर करा रहे हैं। अब बेटा लास्ट टाइम भी, उससे पहले की शौर्य बैच में भी, उससे पहले की बैचेस में भी, इवन यूट्यूब के ऊपर भी दानिश सर ने जो इंग्लिश पढ़ाई थी वो वैसी की वैसी आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिली। मतलब 200 नंबर का पेपर है, अगर आप उनके सर के लेक्चर प्रॉपर देखते हो सर के, तो आप 180 मार्क्स तक टच कर जाओगे, ठीक है, 180 190 मार्क्स, जो कि मोर देन सफिशिएंट होता। 360 तो कट ऑफ जाता बेटा, है ना। तो इस तरह से अगर आप मेहनत अच्छे से करेंगे। इंग्लिश के बाद अगला आता फिर जीएटी के अंदर वो सब्जेक्ट जिसका वेटेज अच्छा है, दैट इज फिजिक्स। तो फिजिक्स के अंदर kinematics and motion, Newton's law, work power energy, gravitation, sound and waves, current electricity and optics, ये वो टॉपिक्स हैं जो कि बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। अब इनको नाइन टेंथ की एनसीईआरटी आपको एकदम घोल के पी जाना है। नाइन टेंथ की एनसीईआरटी, साथ ही साथ रक्षक सर के क्लास नोट्स, क्लास नोट्स के बाद वो जो डीपीपी प्रोवाइड करते हैं आपको और जो सजेशन सर आपको क्लास के अंदर देते हैं, याद रखना these are some important topics of physics. I repeat, physics के लगभग 25 से 26 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं हमें एग्जाम में पे-, पेपर के अंदर, जिसका अगर मल्टीप्लिकेशन आप 4 के साथ करो तो आप अप्रोक्सीमेटली 104 से 108 नंबर ला सकते हो। अगेन 360 ही तो कट ऑफ जाएगा। तो आप ना एक एरिया बना लो बेटा कि मुझे कौन-कौन से सब्जेक्ट में कितने कितने मार्क्स गेन करना, उस हिसाब से अगर आप पढ़ोगे तो you will definitely get what you want, ठीक है। ओके, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट इज ज्योग्राफी। ज्योग्राफी को आपको कैसे करना है, तो ज्योग्राफी के बेसिकली हमारे दो पार्ट है, फिजिकल और इंडियन, है ना। फिजिकल ज्योग्राफी के अंदर जो जियोमॉर्फोलॉजी है उसमें all the concepts of physical geography, जितने भी कॉन्सेप्ट मैंने आपको क्लास के अंदर कराए, आपके सर जो है ज्योग्राफी के, उन्होंने जो क्लास के अंदर आपको कराए वो सारे कॉन्सेप्ट्स, वो कोरियोलिस फोर्स हो, उसके थ्रू विंड्स का डिफ्लेक्शन हो, rocks, again I repeat rock बहुत इंपॉर्टेंट है। इंसोलेशन मैंने कल ही आपको पढ़ाया, जिसके अंदर जो रेस होती है अल्फा बीटा गामा, ठीक है, visible rays, radio ray, radio wave, infrared, है ना, ये सारी वेव्स बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेशर बेल्ट और उनसे जनरेट हुई विंड, विंड के अंदर भी आपकी local wind, diurnal wind, seasonal wind, permanent wind, planetary wind, इन सारी विंड्स को ध्यान देना। वाटर स्टेट के अंदर इसके बाद अगला आ जाएगा आपका साइक्लोन। साइक्लोन्स में क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग में पूछ लेते हैं। टाइफून्स कौन सी कंट्री में नाम दिया जाता है, जैसे एक क्वेश्चन पूछ लिया था साइक्लोन यास, जिसकी स्पीड इतनी थी, वहां तबाही मचाई, ये किया वो किया, सब कंफ्यूज करने के लिए, और आखिरी में पूछ लिया किसने नाम दिया, ओमान ने नाम दिया था। इस तरह से आपसे पूछ ली जाएंगे। Ocean currents again most important, and facts of Indian geography, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर कई सारी पीक्स है, अरावली है, ठीक है, सतपुड़ा है, इन सब सारी पीक्स, सारी रेंजेस की हाईएस्ट पीक, ये पीक नहीं है रेंजेस है, तो इन माउंटेन रेंजेस की हाईएस्ट पीक आपसे मैच द फॉलोइंग में वो लोग पूछ लेते हैं, ठीक है। फिजियोग्राफी हो गई, रिवर्स पढ़ना है, फॉरेस्ट में नेशनल पार्क, सोइल्स देखना है, एग्रीकल्चर, मिनरल्स एंड पॉपुलेशन, ये वाले पार्ट अगेन आई रिपीट 25 क्वेश्चन तक आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। पिछले 3 साल से लगातार 22 से 25, 22 से 25 क्वेश्चन हमें एनडीए में देखने को मिलते हैं और 25 का अगेन मल्टीप्लाई कर लो 4 से, यानी आप पहुंच गए 100 पे। तो इस तरह से आपको अप्रोच करनी है बेटा, ठीक है। ये आ-, आप रखोगे ना कि अपना वेटेज समझ लो और अपनी अप्रोच डिसाइड कर लो, ठीक है। So this is for the geography. फिर इसके बाद features of Indian polity. Polity में क्या देखना आपको, फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो आपको प्रथमेश सर ने स्टार्टिंग में बताए हैं, जो भी सेलिएंट फीचर्स होते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, जो भी सर ने बताए आपको उनको देखना है, ठीक है। उसके बाद प्रियम्बल्स, बिल्कुल हमारी एनसीईआरटी में भी मेंशन है। फंडामेंटल राइट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, सर के द्वारा बताया गया है। Fundamental right, DPSP, directive principle of state policy, parliament के दोनों हाउस और उनकी सारी प्रोसीडिंग्स उनके बारे में। उसके बाद इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स जो कि सर आपको करवाने वाले हैं, है ना। जब, अ, एग्जाम आती है ना उसके पहले आपको इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, ये सभी आपको सर प्रोवाइड करेंगे ताकि आपका जो भी इंपॉर्टेंट चीज हो आपकी क्लास के अंदर ही कवर हो जाए। हर बार पॉलिटी के हमको 10 से 12 क्वेश्चन पॉलिटी और इकोनॉमिक्स के देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत अच्छा वेटेज है और सर के नोट्स आपको डायरेक्टली समझ में भी आते हैं। और आप चाहो तो पिछला एनडीए का पेपर भी जाकर के डिस्कशन देख सकते हो, सर ने जो पढ़ाया था पूरा का पूरा आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिला था, ठीक है। तो ये आपको पॉलिटी का रहेगा। साथ ही साथ अप्रोच कैसे करना है आपको प्रथमेश सर के क्लास नोट्स, साथ ही साथ वो डीपीपी जो सर क्लास के अंदर कराते हैं, वो टेस्ट जो आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, this is sufficient for the polity, ठीक है। मूविंग अहेड अगला जाता है the famous and your favourite subject history. History में जो भी चीजें आपको मुक्तक सर बताते हैं वो आईवीसी यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन से हो, Buddhism, Jainism, Mauryan empire, Bhakti and Sufi movement, Mughal period, Indian social reform in nineteen century, major Gandhian movement. अब ये वो सारी चीजें हैं जो सर ने बताई और जो इंपॉर्टेंट है आपकी प्रिपरेशन के लिए। तो आपको आपकी प्रिपरेशन को एकदम एंड मोमेंट पर बूस्ट करने के लिए इन टॉपिक्स के ऊपर ज्यादा फोकस करना होगा हिस्ट्री के सब्जेक्ट्स, ठीक है। और इसके बाद सर के जो क्लास नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं पीडीएफ के फॉर्म में, सर जो डीपीपी आपको लगवाते हैं और अगेन जो टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, इनके थ्रू आपको ये करना है। So this is for the history. Moving ahead अगला साइंस में आपका बायोलॉजी। बायोलॉजी में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके रहेंगे cell, cell, animal cell, plant cell, diseases, कौन कौन सी डिसीज होती है, किस किस वजह से होती है, उसके बाद टिश्यूज जिसके अंदर plant and animal tissues and human physiology. ये सारी की सारी चीजें, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको इन दिनों में तैयार करने हैं और इनको आपको क्लास के अंदर मैम पढ़ाएंगे, साथ ही साथ मैम के क्लास नोट्स उनके साथ साथ जाना, इनकी फर्दर और गाइडेंस आपको मैम क्लास के अंदर प्रोवाइड करेंगे। But this are some important topics for the biology. Moving ahead for the chemistry, we will move for the redox and electrochemistry, non-metal and its compound, some important chemical compounds. अब केमिस्ट्री में आपको सुनील सर बताएंगे किस तरह से अप्रोच रखना है क्लास के अंदर, उनके नोट्स जो आपको प्रोवाइड होते हैं, डीपीपी, साथ ही साथ ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिन टॉपिक्स को आपको देखना है इन आखिरी के दिनों में। So this is for the chemistry. अब इस तरह से आपको सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर, सारे सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिसको हम आईएमपी भी बोलते हैं, वो आपको मिल गए। आपके पास चार महीने हैं बेटा, चार महीने यानी सपोज कर लो मोटे मोटे तौर पर एक सौ बीस दिन। अब इन एक सौ बीस दिन को आप अगर तोड़ भी लो आराम से तो आप मैथमेटिक्स को सफिशिएंट डेढ़ से दो महीना दे सकते हो और बचे हुए ढाई महीने के अंदर अंदर, डेढ़ महीना अगर आपने मैथ्स को दे दिया तो बचे हुए ढाई महीने के अंदर अंदर आप पूरे के पूरे जीएटी को बहुत अच्छी से तैयार कर सकते हो। ठीक है, अब रही बात मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में आपको सर भी बताएंगे क्लास के अंदर क्या करना है, साथ ही साथ और भी बैचेस आपको मिल रही है, वहां पर भी आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक है, so that is for the time management. अब करंट अफेयर की बात करते हैं, तो करंट अफेयर में क्या करना आपको, डिफेंस सिक्योरिटी यानी डिफेंस से रिलेटेड जो भी न्यूज आती है, जैसे सेना के अंदर इस इक्विपमेंट को नया लाया गया, ठीक है, ये वाली चीज, किस कंट्री के साथ हमारी जो वो होती है ना बायलेटरल मिलिट्री एक्सरसाइज, वो हमें देखना होगा। इसके अलावा डिफेंस में कई सारी चीजें, जो भी बदलाव आते, कोई नई नियुक्ति जो कि डिफेंस में हुई है, ठीक है। उसके बाद है इंटरनेशनल रिलेशंस एंड एग्रीमेंट, जितने भी इंटरनेशनल रिलेशंस होते हैं, एग्रीमेंट्स होते हैं, जो कि आपको सर क्लास के अंदर भी पढ़ाते हैं, उन एग्रीमेंट जैसे फॉर एग्जांपल एक लेता हूं मैं सार्क, ठीक है, सार्क कहाँ मीटिंग हुई थी, कब होती है, ठीक है, गंगा मेकोंग, इस तरह से आपको इनको रखना है। Person and place in news, कुछ पर्सन और कुछ जगह जो न्यूज के अंदर थे उससे रिलेटेड आपसे एग्जाम में सीधा सीधा पूछ लिया जाता है, ठीक है। इसके बाद बुक्स एंड ऑथर, कोई इंपॉर्टेंट बुक, उनके ऑथर, इस बारे में भी पूछा जाता। National and international appointment, again वही बात की, फॉर एग्जाम्पल वर्ल्ड बैंक, वहां पर कोई नई नियुक्ति हुई, Indian international monetary fund IMF, वहां पर कोई नई नियुक्ति हुई, इस तरह के जो वो होते हैं अपॉइंटमेंट्स, इन चीजों के बारे में भी हमें जानना है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को defence wallah की तरफ से एक मंथली कैप्सूल भी प्रोवाइड किया जाता करंट अफेयर का, उसके अंदर भी बेटा मैंने चेक किया था कि बहुत अच्छी अच्छी चीज दे रखी है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ज्योग्राफी का ही बताऊं कि जैसे जो भी कंट्रीज न्यूज में थी, जैसे लिथुविया, साइप्रस, इन सारी कंट्रीज का नक्शा नक्शा उन्होंने बना के दे रखा। दूसरा ये किससे बॉर्डर शेयर करते, मतलब जो प्लेस न्यूज के अंदर थी उसको अच्छे से स्पेसिफाई करके आपको बता दिया गया है। So this is for the current affair. इसके बाद आपको क्या रखना सारे सब्जेक्ट में, आप मॉक टेस्ट के साथ जाओगे जो आपको प्रोवाइड भी किए जाएंगे। मॉक टेस्ट के बाद सिंपल सैंपल पेपर आपको जो मिलेंगे, वर्क ऑन टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो बचे हुए दिन है, इन बचे हुए दिन में आपको टाइम मैनेजमेंट के ऊपर बहुत बहुत ज्यादा ध्यान देना है। मैंने आपको बता दिया, आप अपने सब्जेक्ट्स को तोड़ लो, है ना, वेटेज के अकॉर्डिंग तोड़, तोड़ लो या फिर अपनी समझ के अकॉर्डिंग। उसमें क्या होता है कि जैसे कोई कोई सा सब्जेक्ट आपका बहुत फेवरेट है, तो अगर आप उस सब्जेक्ट को ऐसे टाइम पर भी पढ़ोगे जब आपका पढ़ने का मन नहीं होगा, तो सब्जेक्ट आपको पढ़ने की तरफ प्रेरित कर देगा। बट अगर आपको कोई सब्जेक्ट कम पसंद हो, देखो ये तो सवाल उठता ही नहीं कि कोई सा सब्जेक्ट कम पसंद हो, बट ऐसा हो कि कुछ टॉपिक्स ऐसे आ जाते हैं तो उनको आप ऐसे टाइम पर पढ़ो जब आप फ्री रहो, जब आपका माइंड एकदम फ्री हो, आपकी पढ़ने की इच्छा हो, तब पढ़ के उनको खत्म कर दो। वेटेज के अकॉर्डिंग पढ़ो, मॉर्निंग से पढ़ना स्टार्ट करो, इवनिंग में पढ़ो। इस तरह से अपने टाइम को मैनेज करना है, क्योंकि जो भी चीज बची है वो बची हुई है टाइम की, है ना। हमारा टाइम मैनेजमेंट इतना सही होना चाहिए, क्योंकि अब जो गलती होगी ना, अगर आप पहले के जो दिन बीते तीन से चार महीने, इनमें अगर आप बहुत अच्छा पढ़े हो और इन आखिरी के तीन चार महीने में आपने गलती कर दी तो फिर कोई मतलब नहीं बेटा। तो हमेशा हमको ध्यान रखना है किस चीज के ऊपर, टाइम मैनेज। सैंपल पेपर आप लगा सकते हो, है ना। Allot time slot for each subject, जैसा कि मैंने आपको बताया हर सब्जेक्ट का आप टाइम स्लॉट अलॉट कर दो कि कौन-कौन से उसको मुझे कितना कितना वक्त देना है। आप डिसाइड कर लो इंग्लिश को कितना टाइम दोगे, आप डिसाइड कर लो मैथमेटिक्स को कितना टाइम दोगे, ठीक है। Give special attention to maths and English. देखो जो मैं पुरानी उसमें पॉइंट में बात बोलता हूं वही अगले में मेंशन होती है कि आपको ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना है मैथमेटिक्स और इंग्लिश के ऊपर। याद रहे बेटा, मैथ्स का सेक्शनल कट ऑफ पार होना बहुत जरूरी है। अगर मैथ्स में हम अटक गए तो हमारा जीएटी चेक तक नहीं होने वाला। तो इसलिए क्या बोल रहा हूं, मैथमेटिक्स पर स्ट्रॉन्ग कमांड हमें रखना है। इसके बाद वर्क ऑन बेसिक कॉन्सेप्ट, जो भी आपके बेसिक कॉन्सेप्ट है उनके ऊपर ध्यान दो। देखो क्या होता है कि हमें चीजें याद होती है। आपको एग्जांपल बताऊं कि उन्होंने जैसे क्वेश्चन पूछ लिया, which one of the following is not a part of condensation. अब आप दौड़ के गए और आपने देखा यार यहां पे तो ये है, तो यहां टिक कर दिया, आपने बाकी के ऑप्शन देखे ही नहीं। मैं क्या बोल रहा हूं, पहले आप क्वेश्चन को समझो आराम से और उस क्वेश्चन के बाद उसका आंसर करो। मतलब आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स अगर सही है बट आपके मन में हड़बड़ी मची है तो आप उसको गलत कर दोगे। तो अपने कॉन्सेप्ट्स के साथ साथ ये भी ध्यान रखो। देखो एनडीए सिर्फ उसे ही को नहीं चाहता जो सही आंसर करे, एनडीए उसे चाहता है जो एलिमिनेशन मेथड का यूज करे, जो एक्यूरेसी से अच्छी से आंसर करे, अच्छी टाइमिंग के साथ, तब जाकर के आपका सिलेक्शन होता है, ठीक है। डेली न्यूज़पेपर रीडिंग, बिल्कुल बेटा आपको न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही पढ़ना, मैंने आपको बता दिया न्यूज़पेपर तो हमारा मेन टारगेट रहेगा हमेशा, ये तो अपनी आदत में डाल लो। इसके बाद previous year question paper analysis, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर निकालो, सारे सब्जेक्ट्स के एक ही पेपर आता है हमारा, उस पेपर को निकालो, उस पेपर में देखो कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चंस आए हैं, वो क्वेश्चंस कहां कहां से पूछे गए हैं। इस तरह से आप प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उनको एनाल-, इनका एनालिसिस करो और फिर अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करो, क्योंकि अब जो टाइम आ गया है ना, वो टाइम आ गया क्वेश्चन लगाओ।
जितना लगा सके क्वेश्चन लगाओ, जहां से मिल जाए आपको, जितना हो सके क्वेश्चन लगाओ, ठीक है। इसके बाद रिवाइज एवरीथिंग ऑन संडे। आप छह दिन पढ़ो और सातवें दिन रविवार के दिन, संडे के दिन आप उन सारी चीजों को रिवाइज करो। मतलब पहले एक विजन रखो और फिर रिवीजन। तो सैटरडे तक आप खूब पढ़ो बहुत अच्छे से, और संडे को सारे सब्जेक्ट्स को एक बार टटोल लो कि मैंने क्या-क्या पढ़ा था, मुझे याद है नहीं याद है। अगले संडे पुराने संडे का भी रिवाइज कर लो। मतलब इस तरह से हमें यह भी याद रखना है कि हम क्वेश्चन लगा रहे, that's well and good, but इसका मतलब ये नहीं कि हमारे से टॉपिक के टॉपिक ही मिस हो रहे। तो ये वाली चीज भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है बेटा। फिर इसके बाद एंड आएगा, ठीक है, वो दिन आएगा आपका जिस दिन आप एग्जाम देने जाओगे। और बेटा बिल्कुल एकदम अपने आप को काम रखो, अपने आप को जितना शांत हो सके उतना शांत रखो। हमें कोई मतलब नहीं है कि क्या होगा, हमें जीत मिलेगी, हमें हार मिलेगी, ना हमें ऐसा सोचना है। हमें सिर्फ और सिर्फ मेहनत करना है और बहुत बहुत अच्छे से करना। आप बहुत अच्छे से मेहनत करोगे ना, जितने भी सब्जेक्ट्स मैंने आपको बताए उन सब्जेक्ट्स के टॉपिक जो मैंने आपको बताए, अगर उन टॉपिक्स को आप बहुत अच्छी से पढ़ोगे ना तो सवाल ही नहीं उठता कि आपका सिलेक्शन ना हो। और एक और बात, सिलेक्शन ही हमारा एकमात्र मोटिव नहीं है, उस सब्जेक्ट को बहुत अच्छी से जानना, उसे ग्रैब करना हमारा मोटिव है। तो हर सब्जेक्ट्स में जो भी चीजें आपको पढ़ाई जाती बहुत अच्छी से बहुत अच्छे से आपके एक एक टीचर आपको क्लेरिफाई करके वो चीजें समझाते हैं। तो आपका काम रहेगा कि उन सारी चीजों को जानना अच्छे से और एकदम शांत माइंड के साथ उनको पढ़ के फिर से रिवाइज करना, क्वेश्चंस लगाना। याद रहे बेटा, क्वेश्चंस हमारा मोटिव रहेगा, क्योंकि अब हमारी चीजें एंड पर आ रही है। कुछ दिनों के बाद जब एक महीना बचेगा तब फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपके बचे हुए कौन से टॉपिक है जिसमें अब आपको और ध्यान देना है, ठीक है। तो इस तरह की आपको अप्रोच रखना है। एंड बेटा इन अंतिम दिनों में एकदम शांत होकर के तैयारी करो। आप सभी लोगों के साथ सारी टीम खड़ी है हमेशा की तरह। कहीं भी डाउट हो, इतनी सारी जगह है, आप जहां चाहो डाउट पूछ सकते हो। आप क्लास के अंदर कमेंट कर दो, आप डाउट सेक्शन के अंदर पूछ लो, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा अगर यहाँ पर भी आपको कोई डाउट आता है तो आप क्या करना बेटा, इस कमेंट सेक्शन में अपना डाउट छोड़ देना, मैं ट्राई करूंगा आपके डाउट को एड्रेस करने के लिए। और अपना बहुत बहुत ध्यान रखना, बीमार नहीं होना है, अपनी सेहत का ध्यान रखना है, फिजिकली भी फिट रहना है, स्ट्रांग रहना है, ठीक है, और एकदम शांति के साथ पढ़ाई करना, ठीक है बेटा। अब चलता हूं मैं, अपना ध्यान रखना। जय हिंद एंड जय Bharat, also best of luck.